आइए शुरू करते हैं अपने रंगीन फर्श के लिए कि हम कैसे पेपर की चौथी बनाएंगे, जो कि डिजाइनिंग हमारा फर्श बनकर तैयार होगा। ये देखिए जो सिंगल अखबार है, इसके लिए हमने पहले दो बार करेंगे। इसकी अहम भूमिका अखबार की चौथी पर जाती है। आप चौथी लगाना सीख गए तो आप कैसा भी कटिंग कर सकते हैं। यह पर हमने चौर कर दिया है, जो कि पहले हमने इसे दूर किया था तो उसी पर एक लौट और मार दी, जो कि ये अखबार हमारा चौर हो गया, चारों कोन बराबर। अब नीचे से जो दो फेस दिख रहे हैं ये सिंगल पर लगाएंगे। ये हमारा इधर तीन साइटें इकट्ठे हो जाएंगी आकर अखबार की। ये एक समोसे का आकार का अखबार बनाना है। बनाने के बाद ये देखिए, ये हमारा जो डिजाइनिंग इस पे बनाएंगे वो बनने के लिए तैयार है। ये एक चौथी अखबार की मैन होती है। अब पहले इस पे आप पेन से मार्का कर लें, जो कि हम जब नए नए अखबार की कटिंग सीखते हैं तो हम पे बहुत ज़्यादा ही अखबार गलत होते हैं, इसलिए मार्का करेंगे, उस पर कैंची चलाएंगे तो हमें कोई अखबार गलत नहीं होगा और हमारी कटिंग बिल्कुल सही होगी। और आप जो मर्जी होवे, आपके दिल में जो कटिंग होवे वो आप कर सकते हैं। बस उसे पेन से एक नक्शा बना लीजिए और उसके ऊपर कैंची चलाएंगे तो ये कट जाएगी। और ये बचा हुआ भाग दूर हटाते हैं, जो कि डिजाइनिंग ये हमारी कट कर तैयार हुई है। अब इसे नीचे हमने अगर इसे पान डिजाइन कहते हैं, जो कि हमारे रंगीन फर्श के लिए बहुत ही उपयोगी साबित होती है। जैसे कि हमने नीचे कलर का सीमेंट बिछा रखा है, एक मानिए। अब ऊपर से हम इस डिजाइन के लिए बिछाएंगे और चारों तरफ से जो रंगीन सीमेंट होगा उसके लिए भरेंगे तो ये डिजाइन मेरी बनकर बिल्कुल तैयार होगी। एक रंगोली दूर से दिखेगी। और इसमें भी अगर आप कटिंग करना चाहते हैं और इसके अंदर तो आप कटिंग कर सकते हैं। तो ये दूर से बहुत ज़्यादा चमक देगी, जो कि हमारे फर्श में ये चार चांद लगा देगी। ये देख सकते हैं जो कि ये बनकर तैयार है। अब आप देख सकते हैं जो कि इसकी डिज़ाइन है, ये दूर से दिखेगी और हमें भरने में भी कोई दिक्कत नहीं होगी। इसमें आप दूसरे कलर का सीमेंट लगाएंगे। कटिंग से जुड़ी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल पर पहली बार आए हुए हैं तो आप हमारे चैनल के लिए सब्सक्राइब करें, जो कि ऐसी ही वीडियो आप तक पहुंचती रहें।